मुक्तार अंसारी को आज यूपी नहीं लाया जाएगा मुक्तार के यूपी लाए जाने का इंतजार अभी बड़ता दिख रहा है दरसल आज मुक्तार अंसारी को रोपर जेल से मुखाली की कोट में पेश किया गया मुक्तार को बिल्डर से रंगदारी मांगने के मामले में चार्शीट की कौपी देने के लिए कोट लाया गया था मौहाली पुलीस ने बताया कि मुकतार को कोट की प्रक्रिया के मताबिक ही लाया गया था मुकतार चलान की कौपी लेने के लिए आरोपी की हैस्य से कोट आया था अंसारी को चलान की कौपी रिसीव करा कर कोट से बापस रोपर जिल भेज दिया गया है इस मामले की अगली सुनवाई 12 अप्रेल को होगी वहीं अदालत में बेशी के लिए मुक्तार अंसारी को रोपड जेल से यूपी नंबर की एम्बूलन से कोट लाया गया था कड़ी सुरक्षा के बीच अंसारी वीलचेयर पर बैट कर अदालत में पेश हुआ वहीं वहीलचेयर पर बैठा हुआ बेसुद भी दिखा आपको बता दें यूपी के बाहुवली मुक्तार अंसारी के मुकद में और उनकी कस्टडी ट्रांसफर की याच्छिका पर सुप्रिंग कोट ने 26 मार्च को फैसला सुनाया था कोट करने कहा था कि अंसारी को दो हपते के अंदर उतरवरदेश की जिल में शिप्ट करना हुगा पंजाब सरकार की दलीलों से कोट संतुष नहीं हुआ था नियूज जैक्स कर सकता हुआ